और बात करते हैं हमारे करेंट एजिंडा की कि शार्ट नोट्स शार्ट नोट्स बनाते समय सबसे पहली बात तो आपको यह समझनी है हाउ शार्ट इस दे शार्ट शार्ट नोट्स का मतलब कितना छोटा कितना छोटे नोट्स बनाने हैं आपको exactly कितने को आप short notes कहोगे और कब आप उनको detailed notes कहोगे My dear friends, मुझे लगता है once again, सबकी अपनी अलग-अलग strategy हो सकती है लेकिन मुझे लगता है कि एक chapter, मुझे लगता है that अगर एक chapter दो A4 sheets से ज़्यादा में है if one chapter is occupying more than two A4 sheets, then those are no more short notes short notes must be such that one chapter can be revised in a matter of half an hour one chapter can be revised in a matter of half an hour and therefore maximum two A4 sheets maximum two A4 sheets, maximum इस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए maximum two A4 sheets so that you can revise it within half an hour half an hour में आप पूरा chapter revise कर सको so that it can be revised it can be revised in half an hour आदे घंटे में आप पूरा chapter revise कर सको इस तरह से होने चाहिए short notes one chapter do keep this in mind never more than two A4 sheets अब आप बोलोगे इसका मतलब पूरी इंजिनियरिंग के लिए के इतना चाहिए आपको हो जाएं अब count करके मुझे यह मत बताने लगना कि सर आपने तो 100 chapters बोले थे मेरे तो 101 chapters हो रहे हैं तो 100 chapters का मतलब 100 chapters means what? 100 chapters means 200 A4 sheets 200 A4 sheets में आपकी पूरी इंजिनियरिंग अकुमोडेटेड रहनी चाहिए in 200 A4 sheets your entire engineering must be accommodated entire engineering your entire engineering must be accommodated in 200 A4 sheets में पूरी इंजिनियरिंग रहनी चाहिए so that आप उठते बैठते रिवाइस कर लो so that आप travel करते हुए रिवाइस कर लो so that आप you know सोते सोते रिवाइस कर लो I mean सोते सोते का मतलब जब आप सोने जा रहे हो तो last में 5-10 मिनट 15 मिनट भी हैं आपके पास तो एक चैप्टर तो रिवाइस करी सकते हो सोते समय अगर आपके पास 15 मिनट लगते हैं usually लोगों को नीन आने में तो सोते सोते आप सोने के जास पहले आप एक चैप्टर रिवाइस कर सकते हो इसलिए my dear friend शार्ट नोर्स को जितना क्रिस्प रखोगे उतना अच्छा इसका मतलब यह नहीं है कि एक ही पेज में पूरा चैप्टर खतम करोगे तो नाच्रली आप information को कट करोगे information कट नहीं करनी है सारी information रखनी है बस crisp रखनी है है ना to the point रखना है ओके I hope you get the point यह समझ में आया बात इसी तरह से करना है बटा all right मैंने भी इसी तरह से किया था मैंने पूरा strength of materials 20 pages में 20 pages में पूरा strength of materials revise कर करके रखा हुआ था entire strength of materials in 20 pages entire fluid mechanics in 32 pages entire fluid mechanics in 32 pages और page जब मैं कहता हूँ तो page का मतलब क्या है वो समझ लो page का मतलब है one side page का मतलब है one side तो यह दो pages हुए okay ठीक है कोई कोई इसको पूरे को एक page कहता है इसलिए मैंने sheet लिखा है so basically four sides on academy let's track it झाल